ठीक है अचा यह जो है ड Mauń स्टेशन के लिए श्रूम् फर्म में हमें क्या-क्या ध्यान रखना है कि हमें टेंप इंप बेचिर मैं जो भगाना चाहते हैं तो यह ज़ो फ़र्म है यह पेड़ के नीचे बनाएं तो पहला हमें कोशिश करना चाहिए कि छाय जगर पे हो ताकि धूप का जो सन लाइड डायरेक्ली ना है तो ज्यादा गरम नहीं होगा फिर क्या होता है ना गर्मी में बहुत गर्मी ना बढ़ जाए इसके लिए रूफ में देखिए स्ट्रॉ यूस किया गया है जो नॉर्मल पैडी स्ट्रॉ या कोई भी स्ट्रॉ इसा कोई फिक्स नहीं है में जो चाहिए हमें कि ऐसा फाम हो जिसमें टेम्परेचर हमारा कंट्रोल में रहे बहुत गरम ना हो फिर मैंने क्या कहा था एर सर्कुलेशन होना चीए देखो अंदर लग रहा है ना थोड़ा एर है सफोकेशन तो नहीं लग रहा है तो यहां प प्रूटिंग बॉड़ी इसको तब पदा चलता है कि किस डायरेक्शन होगना है जैसे पेड़ों को चाहिए एवन दो मश्रूम फोटो संथिस क्लोरोफिल नहीं करती है लेकिन लाइट इस नेसेसरी फॉर दें कुछ मश्रूम है जिनको लाइट नहीं चाहिए बद मोस्ट फॉर इस प्रॉफिटेबल था क्योंकि इतने से जगे में मैं कम से कम डेली 50 to 100 किलो भी मुष्रूम होगा सकता हूं इसे अमेजिंग वाई क्योंकि नॉर्मल फार्मिंग में यह रहा हमें लैंड यूस करना पड़ेगा जितना ज्यादा लैंड लैंड उतना फार्मिंग औ तरीक तरीक गहां यह को शी बाना रहा सकते हैं maya hosting तो बहुत तरीके से भूरा गर सकते हो और ओपर बहर सकते हैं तो यह जो फंपल ही सिंप्ल आधे यह नॉद पर स्टार्म है यहां इस स्ट्रोब की योज़ीघा है यहां पर यूज़े थिक करती ना चलिए या पाइप से भी दे सकते हैं अब गर्मी में फार्म को कैसे ठंडा रखेंगे हम लोग तो हम लोग उस बग मट्टी को जो है गीला करेंगे या फिर जूट का बैग होता है चौटर बैग इसको हम लोग इस तरह से हैंग कर देंगे और उसमें पानी देंगे तो कूलींग एक एफेक्ट आएगा तो फाम ठंडा रहेगा तो मैंने क्या बता है वेश्टर मश्रूम कर सकते हैं 15 लग बग 30 डिग्री तक अब मिल्की में ट्वंटी एट तू 35 अदर देन गर्मी में हम पैडी स्ट्रॉम कर सकते हैं जो लग बग 38 डिग्री तक होता है वो भी अच्छा मैं अभी दिखाया तो बहुत सारे मश्रूम हम गर्मी में भी कर सकते हैं और विंटर में तो ओष्टर है कि ओष्टर है शिटाके है तो मश्रूम एक ऐसा है नहां हमें ज्यादा खर्चानी चाहिए ज़रूरी नहीं कि हम एर कंडिशन लगाए और बटन मश्रूम भी सब्सक्राइब करेंगे जैसे पूरे फ्लोर में ब्लीचिंग पाउडर चिटकेंगे फिर हम क्या करेंगे उसके बाद हम करेंगे क्योंकि जो मश्रूम होता उसका स्पोर होता है न वह भी बहुत जादा सब्सक्राइब करने के लिए बैक्टेरिया वाइर में है उसको खतम करने के लिए फिमिट करना पड़ेगा थोड़ा थोड़ा फॉर्मिली उसमें रखके पूरे घर में रखके घर को इसे बंद करके रख देंगे 48 आउर्स में पूरा एर भी कंटेमिनेशन फ्री हो जाएगा देन हम नेक्स साइकल शुरू करेंगे तो कंटीनुली एक ही फार में ज्यादा दिन मश्रूम नहीं करना चाहिए वाश करकर के हर साइकल बाद नहीं से करना चाहिए यह लो कॉर स्टक्चर है बैंबू यूस कर सकते हैं इसा कोई हार्ट इ झाल झाल